दोस्तों WhatsApp के ऑनर मार्क जुकरबर्ग ने WhatsApp को लेकर दो नए अपडेट लेकर आए हैं और वो अपडेट हैं प्राइवेसी को लेकर। अब आपकी प्राइवेसी काफ़ी स्ट्रांग बन चुकी है क्योंकि यहाँ पे हम WhatsApp को ओपन करेंगे और अब यहाँ पे ना किसी भी चैट में अगर मैं यहाँ पे चले जाता हूँ, जैसे सपोज that यहाँ पे मैं चले गया हूँ और यहाँ पे हम जो है इस जो है नंबर के ऊपर क्लिक करके इस तरीके से यहाँ पे आपको चैट लॉक का ये ऑप्शन आपको जो है न्यू अपडेट में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जस्ट क्लिक करेंगे तो अब आप जो है किसी भी प्राइवेट चैट को आप लॉक कर सकते हैं, किसी की भी, ठीक है। कोई भी अगर आपका जो है पर्सनल कोई आपका प्राइवेट चैट है तो उसे आप लॉक कर सकते हैं यहाँ से ईजिली तरीके से। इसे जस्ट ऑन करेंगे और यहाँ पे हम जो है फिंगरप्रिंट का यूज़ करेंगे, ओके, इस तरीके से, एंड व्यू करेंगे तो ये यहाँ पे देखिए ये चैट यहाँ पे लॉक हो चुकी है। और इस तरीके से यहाँ पे ये जो है हमारे प्राइवेसी को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये बहुत ही गज़ब का है क्योंकि पहले जो है हमारी चैट को कोई भी पढ़ सकता था जो हमारी प्राइवेट चैट होती है, लेकिन अब जो है आप किसी पर्टिकुलर एक चैट को जो यहाँ पे लॉक कर पाएंगे। जैसे सपोज that ये एक चैट है और यहाँ पे हम इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करके मैं इसको भी चैट लॉक पे यहाँ पे जस्ट क्लिक करूँगा और इसको भी यहाँ पे ऑन करेंगे और यहाँ पे हम फिंगरप्रिंट का यूज़ करेंगे और ये जो है यहाँ पे ये चैट भी लॉक हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे। और जैसे ही मैं यहाँ पे ना, अब मैं यहाँ पे उन्हीं कॉन्टैक्ट को यहाँ पे सर्च करूँगा जो कि मैंने चैट लॉक किए हैं। जैसे यहाँ पे एक ये है, ये है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ ना, ये देखिए, तो यहाँ पे ये फिंगरप्रिंट्स मेरे से ले रहा है कि इस चैट को पढ़ने के लिए आपको फिंगरप्रिंट की ज़रूरत है। तो जैसे मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट पे यहाँ पे लगाऊंगा तो ये ओपन यहाँ पे चैट हो जाएगी। तो ये जो प्राइवेसी को लेकर नया अपडेट आया है ये बहुत ही तगड़ा अपडेट है, आप जाके चेक कर लेना WhatsApp में। और दूसरा जो अपडेट WhatsApp में आया वो भी बहुत ही कमाल का है और वो आपको देखने को मिलेगा। थ्री डॉट पे जस्ट क्लिक करेंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे चैट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सबसे नीचे ट्रांसपेरेंट चैट का यहाँ पे ये फीचर्स आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पे आप क्लिक करना और यहाँ पे अब आप जो है ना कोई भी नया फ़ोन परचेस करते हैं तो उस नए फ़ोन में जब आप जो है WhatsApp को इंस्टॉल कर देंगे ना, तो यहाँ पे आप जो है इस WhatsApp से सारी चैट हिस्ट्री को अपने नए एंड्रॉयड फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं इजीली तरीके से। इसके लिए आपको स्टार्ट पे जस्ट क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको अपनी लोकेशन को ऑन करना है। कंटिन्यू पे जस्ट क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे, ओके। अब यहाँ पे बैक हो जाएंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और वाईफाई को भी यहाँ से ऑन कर देंगे। और यहाँ पे अब यहाँ पे क्या करना है कि क्यूआर कोड स्कैन मांग रहा है। आपको क्या करना है, अपने नए फ़ोन में WhatsApp को पहले डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको उसी नंबर से जो कि आपके पुराने फ़ोन में जिस नंबर पे आपका WhatsApp रजिस्टर्ड है वही नंबर आपको नए फ़ोन में लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है इस क्यूआर कोड से यहाँ से इसको स्कैन करना है। मतलब जो नया फ़ोन में आपका क्यूआर कोड रहेगा उसको आपको पुराने फ़ोन में इस फ़ोन से आपको स्कैन कर लेना है इजीली तरीके से। उसके बाद जो है आपके पुराने फ़ोन की जो कि ये WhatsApp है, इसकी सारी चैट आपके नए मोबाइल नंबर पे जो है नए फ़ोन में सारी ट्रांसफ़र हो जाएगी और बिना किसी बैकअप के, क्योंकि बैकअप की भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ने वाली है। तो ये भी बहुत ही कमाल का फीचर्स है नए अपडेट में जो कि WhatsApp ने लॉन्च किया है। और ये अपडेट जो है आपको तभी मिल पाएंगे जब आपका WhatsApp बेटा होगा। अब WhatsApp बेटा क्या होता है कि यहाँ पे मैं गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं WhatsApp पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे WhatsApp के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मेरा WhatsApp है ये बेटा के अंदर है। और बेटा वर्जन के अंदर दोस्तों जो भी नए अपडेट आते हैं WhatsApp में तो सबसे पहले बेटा यूजर्स को वो अपडेट मिलते हैं। उसके बाद जो है नॉर्मल WhatsApp में वो सारे जो है जब बेटा वर्जन में जो है सारे यूजर्स उसको चेक करते हैं कि क्या सही अपडेट है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, तो उसके बाद जो है नॉर्मल WhatsApp के अंदर जो है वो सारे अपडेट आते हैं। तो अगर आपने WhatsApp का बेटा वर्जन यूज़ नहीं किया तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो को यार एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन का ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हेल्पफुल वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो यहाँ पे हम इसको जो है यहाँ से कर देते हैं अनइंस्टॉल, ओके, यहाँ से मार देते हैं अनइंस्टॉल। तो यहाँ पे स्टार्टिंग से पूरा प्रोसेस बताऊंगा, ठीक है। ये हो चुका है। अभी यहाँ पे क्या करेंगे, हम अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है आपको। सिंपल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। होम पे मैं आ चुका हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे WhatsApp बेटा वर्जन। तो यहाँ पे इतना आपको सर्च कर लेना है और यहाँ पे फर्स्ट में ही यहाँ पे हम जस्ट क्लिक कर लेंगे, ओके, और यहाँ पे हम पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पे बिकम ए टेस्टर पे हम जस्ट नीचे ब्लू पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आ चुका है कि welcome to the testing program, और यहाँ पे हम जो है download it on Google Play, okay, यहाँ पे जस्ट क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जस्ट हमने क्लिक किया और यहाँ पे ये देखिए आप बेटा आ गया यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर में लिख के, ठीक है, यहाँ पे। तो यहाँ पे अब हम इसको जस्ट इंस्टॉल कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पे जितने भी नए अपडेट अब आएंगे तो वो सबसे पहले आपको मिल जाएंगे।